हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त आज फिर आपके चैनल पर हाजिर हूँ, आपके channel English grammar and math by Anita Chandra पर। सो, दोस्तों आप ध्यान रखना है, आपके चैनल का नाम आज से चेंज होकर के BRILLIANT SHIKSHA हो गया है बाय ANITA CHANDRA. तो चलिए हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे CLASS 10 के chapter number real number, chapter first chapter real number वास्तविक संख्याओं की EXERCISE 1.4। तो पूरी एक्सरसाइज को अब आज हम लोग कवर करेंगे और इसी के साथ हमारा फर्स्ट चैप्टर इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा। होप सो आप लोग इस वीडियो को एंजॉय करेंगे और इस चैप्टर को आप समझेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं CLASS 10 real number वास्तविक संख्या EXERCISE 1.4। देखिए इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करें उससे पहले हमने ध्यान रखना है कि हमारे पास दो चीज़ें, TERMINATING DECIMALS क्या होते हैं मीन्स शांत संख्याएं, और NON TERMINATING DECIMALS क्या होते हैं। तो पहले TERMINATING DECIMALS की बात कर लेते हैं। TERMINATING DECIMALS वो नंबर हैं बेटा जिनको अगर हम लोग ये फ्रैक्शन, सबसे पहली बात तो ये एक फ्रैक्शंस होते हैं जिसमें हम लोग ऊपर वाली रकम को न्यूमरेटर अंश और नीचे वाली रकम को डिनोमिनेटर मतलब हर बोलते हैं। तो आपने ध्यान रखना है कि जो ऊपर वाली रकम है that is numerator और जो नीचे वाली रकम है that is denominator, अंश और हर, अंश बटे में हर। तो आपने ध्यान रखना है, सबसे पहली रकम बात करते हैं TERMINATING की। तो TERMINATING में हमने क्या करना है, जब हम लोग लास्ट एक्सरसाइज में कर चुके हैं कि सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जो डिनोमिनेटर है, जो हर है हमारे पास, उसके फैक्टर करते हैं। अगर फैक्टर्स में हमारे पास सिर्फ 2 आएगा या सिर्फ 5 आएगा या फिर 2 एंड 5 दोनों आएगा, उनकी पावर्स कुछ भी हो सकती हैं, तो that means वो क्या होंगी, TERMINATING होंगी। लेकिन अगर 2 एंड 5 को छोड़ के कोई और फैक्टर आता है तो that means वो NON TERMINATING होंगी। तो यहाँ पर एग्जांपल है 23/500। तो अब बेटा ध्यान रखना है कि 23/500 क्या आपकी TERMINATING example है। चलिए एक और एग्जांपल 21/700। तो 21/700 में क्या करेंगे हम लोग, 700 के हमने फैक्टर किए, 700 के फैक्टर आप इजी भी कर सकते हैं, वो अभी बता रहे हैं, पहले इसको फैक्टर को एक बार देख लेते हैं। 700 पहले 7 से डिवाइड किया, 100 आ गया, अगेन 2 से डिवाइड किया 50, अगेन 2 से 25, अगेन 5 से। तो फैक्टर हमारे पास आ गया 7 into two into two into five into five. और इजी करके लिखना है 7 into two raise पर two into five raise पर टू, ये हमारे पास फैक्टर हो गए 7 के। और इजी अगर हम लोग करना चाहें, हम लोग नहीं ये डिवाइड करना चाहते, हम लोग लिख सकते हैं 700 equals to 7 into hundred, again 7 into hundred के factor 10 into 10, again 10 के factor five into two into five into two, तो ये बन गया हमारे पास two raise power two and again five raise to power two. तो आप ऐसे भी सिंपल भी कर के कर सकते हैं। तो अब मैंने सबसे पहले जब तक मैंने फैक्टर किए तब मैंने देखा यहाँ पर फैक्टर में आ रहा है टू एंड फाइव आ रहा है, लेकिन टू एंड फाइव को छोड़ के एक और रकम आ रही है सेवन। बट मैंने आपको अभी कहा कि अगर टू एंड फाइव को छोड़ के कोई और रकम आ रही होती है फैक्टर्स में तो that means वो क्या होगा, नॉन TERMINATING होगा। लेकिन एक चीज़ ध्यान रखनी है कि जो भी हमारे पास न्यूमरेटर है, जो भी अंश है आपके पास, अगर डिनोमिनेटर के फैक्टर में वो कटने के बाद, ध्यान रखना है कि सिर्फ टू एंड फाइव, ये ध्यान रखना है कि आपने उसको लोअर टर्म में डिनोट करना है। अगर डिनोट करने के बाद टू एंड फाइव आता है तब वो TERMINATING होगा, तब आपने डिसाइड करना है कि वो TERMINATING है कि नॉन TERMINATING है। तो यहाँ पर सेवन तो आ रहा था बट सेवन जो है ट्वेंटी वन से कैंसिल हो गया, इसलिए जो ये फ्रैक्शन थी हमारे पास twenty one upon seven hundred that is TERMINATING। तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं एक और एग्जाम्पल ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्सटी। तो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री अपॉन सिक्सटी पहले हमने सिक्सटी के फैक्टर कर लिए हैं, two thirty, two twenty five, two fifteen the thirty, again three five the fifteen and five one the five. तो हमारे पास फैक्टर आ गए हैं सिक्सटी के, सिक्सटी के फैक्टर आए हैं टू रेस पर टू इंटू थ्री इंटू फाइव। अब मैंने देखा यहाँ पर ट्वेंटी थ्री जो है वो थ्री से तो कट नहीं रहा, तो ये जो थ्री है टू एंड फाइव को छोड़ के एक्स्ट्रा रकम आ गई थ्री, तो इसलिए ये क्या हो गया हमारे पास, अशांत हो गया, नॉन TERMINATING हो गया। तो होप सो ये कंसेप्ट आपका पुराना वाला रिवाइज हो गया होगा इस वीडियो में। तो अब आपके पास क्वेश्चन पर आते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन EXERCISE का कहते हैं without actually performing long division state whether the following rational number, आपके पास रैशनल नंबर दिया हुआ है, आपने चेक करना है बिना डिवाइड किए, will have a TERMINATING और नॉन TERMINATING रिपीटिंग एक्सप्लेन। तो आपने बताना है कि वो TERMINATING है या नॉन TERMINATING है बिना डिवाइड किए हुए। तो देखते हैं हिंदी में क्वेश्चन। हिंदी में क्वेश्चन है बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए बताइए निम्न परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार शांत हैं या अशांत अनावर्ती। तो आपको बताना है कि वो TERMINATING है या नॉन TERMINATING है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है thirteen upon three one two five. तो thirteen upon three one two five के लिए हम लोगों ने करना क्या है, हमने जो नीचे वाला डिनोमिनेटर है बेटा, तो यहाँ पर डिनोमिनेटर है हमारे पास थ्री वन टू फाइव, तो आपने डिनोमिनेटर के सबसे पहले फैक्टर करने हैं। तो इसको डिवाइड किया हमने, देखा यहाँ पर फाइव से डिवाइड होगा six twenty five, again six twenty five five से डिवाइड होगा, लास्ट डिजिट क्योंकि फाइव है, one twenty five, one twenty five again five से डिवाइड होगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फिर अगेन फाइव से। तो अब जब इसके लिखेंगे फैक्टर हमारे पास थ्री वन टू फाइव के one two three four and five, तो five, five into five raise to power five हमारे पास फैक्टर आ गया। अभी हमने बात की थी कि अगर किसी भी डिनोमिनेटर के फैक्टर्स में ओनली टू है या ओनली फाइव है या टू एंड फाइव है तो वो क्या होगा, TERMINATING होगा। तो हमने देखा Three one two five में हमारे पास क्या आएगा, factors five raise to power five, only five है तो that means ये क्या हो जाएगा आपका, शांत हो जाएगा, TERMINATING हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवनटीन अपॉन एट। तो आपने अगेन क्या करना है, यहाँ पर आपका हर देखना है, डिनोमिनेटर देखना है। तो डिनोमिनेटर आपके पास एट, तो एट के हमने फैक्टर किए, टू फोर ज़ा एट, अगेन टू टू ज़ा फोर एंड अगेन टू वन ज़ा टू, तो फैक्टर आ गए टू रेस्ट पावर थ्री। तो अभी बात की थी हम लोगों ने कि अगर मेरे पास फैक्टर्स में ओनली टू आएगा या टू एंड फाइव दोनों आएंगे तो या ओनली फाइव आएगा तो TERMINATING होगा। तो यहाँ पर ओनली टू आ रहा है तो that means ये क्या होगा, शांत होगा, TERMINATING होगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं question, sixty four upon four double five, four hundred five fifty five. तो हम फोर हंड्रेड फिफ्टी फाइव के फैक्टर करेंगे। सबसे पहले फाइव से डिवाइड हो गया ninety one, again seven, thirteen seven ज़ा नाइन्टी वन एंड अब यहाँ पर मैंने फैक्टर्स में देखा five into seven into three. तो अभी हमने बात की थी कि जिसके फैक्टर्स में ओनली टू आएगा, ओनली फाइव आएगा या फिर टू एंड फाइव बोथ आएगा तो वो क्या होगा, TERMINATING होगा। अगर इसके अलावा कोई और नंबर आता है तो that means वो क्या होगा, नॉन TERMINATING होगा। तो हमने यहाँ पर देखा कि हमारे पास फैक्टर में आ रहा है फाइव सेवन एंड थर्टीन, तो ना तो सेवन सिक्सटी फोर से कट रहा है ना सिक्सटी फोर थर्टीन से कट रहा है, दोनों में से किसी रकम से भी नहीं कट रहा है। तो that means ये क्या हो जाएगा, नॉन TERMINATING हो जाएगा। वाई? क्योंकि इसके फैक्टर में फाइव एंड टू के अलावा भी हमारे पास रकम आ रही है, that is seven and thirteen. तो ये क्या हो गया हमारे पास, नॉन TERMINATING हो गया। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन हंड्रेड, पंद्रह बटे में सोलह सौ। तो हमने क्या करना है, सोलह सौ के फैक्टर करने हैं। सोलह सौ के फैक्टर देखते हैं। सबसे पहले टू से डिवाइड किया एटीन एट हंड्रेड, अगेन टू से डिवाइड किया फोर हंड्रेड, अगेन टू से डिवाइड किया टू हंड्रेड, अगेन टू से डिवाइड किया हंड्रेड, हंड्रेड को टू से डिवाइड करेंगे फिफ्टी, अगेन फाइव से डिवाइड करेंगे twenty five, again five five the twenty five. तो हमारे पास फैक्टर हो गए। इसे और अगर आप अपने मेथड से इतना लंबा डिवीजन नहीं करना चाहते तो हम लोग लिख सकते हैं sixteen hundred equals to sixteen into hundred, again hundred के factor ten into ten, then four के फैक्टर आपके पास सिक्सटीन के factor four into four, again four के factor two into two, two into two, ये फोर के फैक्टर हो गए, टेन के फैक्टर टू फाइव ज़ा टू फाइव ज़ा। अब इसके फे-, देखते हैं हमारे पास, अ, डिग्रीज में कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले टू की बात करते हैं, one two three four five and six, तो टू रेस पर सिक्स, अगेन फाइव, फाइव कितने बार है, टू, टू बार, तो फाइव रेस पर टू। तो अब हमारे पास आ गया sixteen hundred that is equals to two raise पर six into five raise पर टू। अब क्योंकि इसके फैक्टर्स में ओनली टू है एंड ओनली फाइव है, अब वो पावर्स आप कुछ भी हो सकता है, जरूरी नहीं है सेम इक्वल पावर्स हो, पावर कुछ भी हो सकती है तो TERMINATING होगा। तो इसके फै-, फैक्टर्स में हमने देखा टू है एंड फाइव है, तो that means ये क्या होगा हमारे पास, TERMINATING होगा। Next question क्वेश्चन है twenty nine upon three forty three तो हम लोग पहले थ्री फोर्टी थ्री के फैक्टर करेंगे, सेवन से डिवाइड हो जाएगा, सेवन फोर्टी नाइन सेवन ज़ा थ्री फोर्टी थ्री, अगेन सेवन से डिवाइड करेंगे, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, अगेन सेवन वन ज़ा सेवन। तो फैक्टर्स में हमारे पास है सेवन रेस पर थ्री, वन टू थ्री, थ्री टाइम्स, तो सेवन रेस पर थ्री आपके पास आ गया। अब इसमें ना तो दो है ना फाइव है, तो दो और पाँच के अलावा भी एक रकम है, that is seven raise पर थ्री, तो that means ये क्या हो जाएगा आपके पास, नॉन TERMINATING हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन twenty three upon two raise पर थ्री इंटू, ये जो डॉट है, डॉट मीन्स मल्टीप्लाई, तो वैसे ही क्लियर है इसकी पावर्स में क्या है, टू रेस पर थ्री है एंड फाइव रेस पर टू है। इसके फैक्टर्स में क्या आ रहा है हमारे पास, डिनोमिनेटर के फैक्टर में जो आपके पास हर है, हर के गुणनखंड में आ रहा है बेटा दो और तीन आ रहा है, तो अगर दो और तीन आएगा तो वो अपने आप क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा, TERMINATING हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 129 upon two raised power five, five raised power seven and seven raised power five. तो आपने देखना है, सबसे पहले एक चीज़ चेक करनी है कि ये जो सेवन रेस्ट पावर फाइव है कहीं ये 129 से डिवाइड तो नहीं हो रहा। मैंने चेक किया तो 129 सेवन से डिवाइड होता ही नहीं है, तो अगर ये सेवन से डिवाइड नहीं हो रहा तो that means seven इसके फैक्टर्स में क्या होगा, एक्स्ट्रा आ गया। अगर ये रकम एक्स्ट्रा आ गई है तो आपके पास ये क्या होगा, नॉन TERMINATING होगा। चलिए eight, eight part six upon fifteen, तो यहाँ पर भी मैंने फिफ्टीन के फैक्टर किए, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, अगेन फाइव वन ज़ा फाइव, तो मेरे फैक्टर में आ गया थ्री अप थ्री इंटू फाइव। लेकिन मैंने देखा कि जो थ्री है वो सिक्स से कैंसिल हो रहा है, जब मैंने कैंसिल किया थ्री टू ज़ा सिक्स, तो मेरे पास आ गया टू अपॉन फाइव। अब इसके डिनोमिनेटर में ओनली फाइव आ रहा है, तो अगर डिनोमिनेटर में ओनली फाइव है तो ये क्या हो जाएगा, TERMINATING और शांत हो जाएगा। अदरवाइज अगर हम लोग फैक्टर्स के सिर्फ सिंपल फैक्टर पे देखते हैं तो थ्री एंड फाइव है, तो फिर तो थ्री इसमें एक्स्ट्रा आ रहा है, तो ये नॉन TERMINATING होना चाहिए। तो जब भी आपने डिसाइड करना है कि कोई जो फ्रैक्शन है वो TERMINATING है या नहीं है, तो आपने ध्यान रखना है कि जो डिनोमिनेटर के फैक्टर्स हैं, जो भी आपने गुणनखंड किए हैं, उन गुणनखंडों में कोई रकम ऐसी तो नहीं है जो एक्स्ट्रा आ रही है और ऊपर आपका जो हर अंश है अंश से कट जा रहा हो, तो इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। चलिए नाइन्थ पार्ट देखते हैं। नाइन्थ पार्ट है थर्टी फाइव अपॉन फिफ्टी, तो आपने फिफ्टी के फैक्टर कर लेने हैं, two into five into five, तो ये आपके पास फैक्टर आ गए। तो अब मैंने देखा एक फाइव यहाँ से कैंसिल हो जा रहा है थर्टी फाइव से, एक फाइव से फाइव कैंसिल, तो मेरे पास है seven upon two into five. तो अगेन डिनोमिनेटर को चेक करना हमने, डिनोमिनेटर में मेरे पास टू इंटू फाइव, तो अगर टू और फाइव है तो that means क्या होगा, ये एक शांत होगा, TERMINATING होगा। चलिए टेंथ पार्ट पे चलते हैं, seventy seven upon two hundred ten. तो आपने क्या करना है, सबसे पहले टू हंड्रेड टेन के फैक्टर कर रहे हैं, लास्ट में जीरो है तो सबसे पहले टू से ही डिवाइड कर लेते हैं। वन हंड्रेड फाइव को जब टू से टू हंड्रेड टेन को जब टू से डिवाइड करेंगे वन हंड्रेड फाइव, अगेन फाइव से डिवाइड करेंगे ट्वेंटी वन एंड सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो आपके पास फैक्टर आया two into five into seven into three.
लेकिन इसका जो न्यूमरेटर था वो कितना था मेरे पास? 77। तो एक सेवन तो कट गया, इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, तो मेरे पास आंसर आ गया eleven upon two into five into three. अब फिर मैंने देखा यहाँ पर जो डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर के फैक्टर्स में एक टू आ रहा है, एक फाइव आ रहा है और एक थ्री आ रहा है। ये जो थ्री है ये एक्स्ट्रा आ रहा है, ये अगर नहीं होता तो ये TERMINATING होता, बट क्योंकि थ्री है तो इसलिए ये रकम क्या हो जाएगी, NON TERMINATING और अशांत हो जाएगी। होप सो आपको ये यहाँ तक का कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, इतने क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ चलते हैं। सेकंड है write down the decimal expansion of those rational numbers. तो आपने वो रैशनल नंबर के डेसिमल एक्सप्रेशन लिखने हैं किनके, in which question number one above which have terminating decimal. तो आपने क्वेश्चन नंबर वन में जो क्वेश्चन दिए थे सिर्फ वही क्वेश्चन जिनके जो, जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो क्या है, टर्मिनेटिंग्स हैं, उनके डेसिमल वो पूरा लिखना है कि कहाँ तक जाके वो खत्म होगा। तो देखते हैं हिंदी में, ऊपर दिए गए प्रश्न में उन परिमेय संख्याओं के दशमलव प्रसार लिखिए जो शांत है। तो आपने सबसे पहले वही क्वेश्चन छांटने हैं ऊपर से जो शांत है। तो देखते हैं कौन कौन सा। सबसे पहले तो फर्स्ट पार्ट हमने किया था जिसका डिनोमिनेटर था थ्री वन टू फाइव, ये एक शांत था। सेकंड किया था upon eight, third sixteen hundred and fourth two raise पर थ्री, फाइव रेस पर टू, और लास्ट हमने किया था जिसका डिनोमिनेटर था फिफ्टीन। तो चलिए फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट था thirteen upon three one two five. तो थ्री वन टू फाइव के हम लोग फैक्टर कर चुके थे। फैक्टर में आ रहा था हमारे पास five into five into two into five, sorry five into five into five into five. तो कितने बार फाइव, फाइव टाइम, one two three four five. तो फाइव टाइम फाइव आया था one two three four and five. तो आपने अब देखो क्या ध्यान रखना है यहाँ पर बेटा, अगर मैं इसको डिवाइड करना चाहूँ तो डिवाइड करना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो आपने इजी मेथड क्या है, हम जो भी फाइव है या जो भी टू है, जो भी आपके पास डेसिमल, अगर डेसिमल एक्सप्रेशन कैसा होगा, TERMINATING होगा, तो उसके फैक्टर्स में हमें पता है या तो टू आएगा या फाइव आएगा या दोनों आएंगे। तो आपने क्या करना है, जो भी आपका डिनोमिनेटर उसको टेन बनाना है। तो टेन बनाने के लिए जितने फाइव थे मैंने उतना ही टू से मल्टीप्लाई कर दिया, एक टू, दो टू, तीन, चार एंड पाँच। तो हमने पांच बार दो से इसको गुना कर दिया। अब एक बार ध्यान रखना है कि जितनी बार हमने नीचे गुना किया है उतनी बार ऊपर भी गुना करना है। One two three and four, four है तो हम एक बार और गुना करेंगे, तो ये मेरे पास हो गया फाइव। तो पांच बार मैंने नीचे गुना किया है दो से और पांच बार ही ऊपर। ध्यान रखना है जो चीज़ हम लोग लेफ्ट हैंड साइड देंगे मैथ में हमेशा इक्वल वही चीज़ राइट हैंड साइड देंगे। जो चीज़ ऊपर देंगे, अगर ऊपर प्लस कर रहे हैं तो नीचे भी प्लस करेंगे, ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे, ध्यान रखना है आपने। तो हमने क्या किया है, इस क्वेश्चन को टेन बनाने के, सारे फाइव को टेन बनाने के लिए दो से मल्टीप्लाई कर दिया और ऊपर भी उतनी ही रकम से मल्टीप्लाई कर दिया। चलिए देखते हैं। तो ऊपर फाइव हम टू हमारे पास आया, वन टू थ्री फोर फाइव, तो टू टू ज़ा फोर, फोर टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन एंड सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू। मेरे पास आ गया थर्टीन इंटू थर्टी टू और नीचे कितने टेन बन गए, five ten, one two three four and five, one two three four five. तो अब इसको हम लोग थर्टीन को थर्टी टू से जब हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे फोर हंड्रेड सिक्सटीन आएगा और नीचे फाइव जीरो। अब इसको हम लोग जीरोस लगा सकते हैं, पॉइंट लगा सकते हैं। देखिए कितने कितनी जीरो काउंट करते हैं, one two three, one two three four five, five zeros हैं। ऊपर मेरे पास फोर हंड्रेड सिक्सटीन है, हम लोग पीछे से काउंट करते हैं, डेसिमल लगाना वन टू थ्री। अब कोई नंबर नहीं थे तो जब कोई नंबर नहीं है तो हम लोग जीरो पुट करते हैं, one two three four five and point लगा दिया हमने। तो आंसर क्या आ गया हमारे पास, zero point double zero four one six. चलिए सेकंड पार्ट पर चलते हैं। सेकंड पार्ट था सेवनटीन अपॉन एट, तो एट के फैक्टर हमने कर लिए थे two into two into two. तो अब फिर हमने क्या देखना है, जो भी डिनोमिनेटर है, डिनोमिनेटर को हमने क्या करना है, टेन बनाना है। तो कितने टू थे, थ्री, इतने ही बार हम लोग पाँच से गुना करेंगे और ऊपर भी उतनी बार हम लोग पाँच से गुना करेंगे। तो हमने किया क्या, तीन बार पाँच से नीचे मल्टीप्लाई किया और तीन बार पाँच से ऊपर मल्टीप्लाई किया। तो अब देखते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव फाइव दा ट्वेंटी फाइव, twenty five two five दा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। तो हम लोग one hundred twenty five into seventeen और नीचे कितने टेन बन जाएंगे, थ्री टेन बन जाएंगे। तो वन वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को सेवनटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा टू वन टू फाइव और नीचे थ्री जीरो। अब इसका पॉइंट लगाना है तो पॉइंट एक दो तीन, कितनी जीरोज हैं, थ्री जीरोस, तो वन टू थ्री, थ्री के बाद आपका पॉइंट लगा, तो आंसर आपके पास आ गया टू पॉइंट वन टू फाइव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट है फिफ्टीन अपॉन सिक्सटीन हंड्रेड। तो हमने सिक्सटीन हंड्रेड के फैक्टर कर लिए यहाँ पर। फैक्टर में आया हमारे पास one two three four five six, six time two, one two three four five six and two time five, तो टू टाइम फाइव हमने लिख दिया। चलिए आगे देखते हैं हमने करना क्या है। हमने टेन बनाना है, तो हमने देखा छः बार आपके पास दो आ रहा था और दो बार आपके पास पाँच आ रहा था। तो ये जो दो हैं इनका तो टेन बन गया, कितने रह गए, one two three four, four रह गए। तो that mean हम लोग क्या करेंगे, चार बार पाँच से नीचे गुना करेंगे और चार बार पाँच से ऊपर गुना करेंगे। ठीक है, तो ऊपर पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं हम लोग। देखिए फाइव फाइव द twenty five, twenty five five the one hundred twenty five और एक सौ पच्चीस को जब आप पाँच से गुना करेंगे सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, छः सौ पच्चीस आ जाएगा। और नीचे हम लोग टेन देख लेते हैं कितने बन गए, वो दो टेन तो हम लोग बना चुके हैं। अगेन एक, एक टेन हो गया, टू को जब फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे दूसरा टेन हो गया, अगले फाइव को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तीसरा टेन हो गया, और लास्ट वाले को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो अगला टेन हो गया। तो कितने टेन हमारे पास बन गए हैं, वन टू हमारे पास टेन हो गए, one two three four five six, तो six ten, one two three four five six, तो छः बार टेन हो गया। अब फिफ्टीन को सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा nine three seven five upon छः जीरोस। तो छः जीरोस हमने पॉइंट लगाना है, नाइन थ्री सेवन फाइव को लगा के one two three four, again कितनी जीरो चाहिए हमें, छः, तो चार हुए हैं, पाँच एंड छः, छः के बाद हमने पॉइंट लगाया तो आगे जीरो लगाया था, तो आंसर आ गया आपके पास zero point double zero nine three seven five. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty three upon two raise पर थ्री फाइव रेस पर टू। तो हमने लिख दिया दो बार तीन को दो बार और पाँच को दो बार। तो अब इसमें से ध्यान रखना है हमारे पास ये तो टेन हो गए, कितने टेन हो गए, one and two, two ten हो गए, अकेला टू रह गया, तो टू को टेन बनाने के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक पाँच से, तो ऊपर भी एक पाँच से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ट्वेंटी थ्री को जब हम लोग फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे वो आएगा वन वन फाइव, एक सौ पंद्रह, और बटे में दो दस ऑलरेडी थे और एक दस और बन गया, तो तीन दस हो गए। अब आपने पॉइंट लगाना है, तो तीन जीरो हैं नीचे, तो तीन जीरो मतलब तीन के बाद पॉइंट, तो one two three, one hundred fifteen के बाद पॉइंट लग गया और एक आगे जीरो लगा दी, तो ये हमारे पास आंसर आ गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स अपॉन फिफ्टीन, तो हमने इसको सिक्स को फिफ्टीन के फैक्टर किए थ्री इंटू फाइव, तो थ्री इंटू फाइव यहाँ से थ्री टू ज़ा सिक्स कट गया हमारे पास, थ्री टू ज़ा सिक्स कटने के बाद हमारे पास क्या आ गया देखते हैं, ये बचा टू अपॉन फाइव, तो टू अपॉन फाइव, फाइव को टेन बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई किया तो ऊपर भी टू से, तो टू टू ज़ा फोर, फाइव टू ज़ा टेन, तो पॉइंट लगाएंगे, एक के बाद पॉइंट आ गया तो जीरो पॉइंट फोर आपका आंसर आ गया। होप सो आपको ये क्वेश्चन बहुत इजी मेथड से आपको कराया गया, आपको समझ में आ गया होगा, आपको कोई लॉन्ग डिवीजन करने की जरूरत नहीं है इसमें। चलिए question number 3 चलते हैं। Question number 3 है the following real number have decimal as given below, in case decide whether they are rational और not. If they are rational and of the form p upon q, what you can say about the prime factor of q। तो एक बार हिंदी में देख लेते हैं। कहते हैं कुछ वास्तविक संख्याओं के दशमलव प्रसार नीचे दिए गए हैं, प्रत्येक स्थिति के लिए निर्धारित कीजिए कि यह संख्या परिमेय संख्या है या नहीं। यदि यह परिमेय संख्या है तो p upon q के रूप में, तो q के अभाज्य गुणनखंडों के बारे में आप क्या कहेंगे। तो चलिए एक बार दोबारा से डिसाइड कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है 43.123456789। अगेन सेकंड पार्ट 0.120 1200 12 000 12 4 बार zero, and third part 43.123456789 and इस पूरे के ऊपर बार है, तो बार का मतलब हम लोग है, बार का मतलब है ये नंबर रिपीट होने शुरू हो जाएंगे।
ठीक है, चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग करें इससे पहले हम लोग बात करते हैं कि रैशनल नंबर क्या होता है। रैशनल नंबर हमें पता है पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं। क्यू जो है, जो आपका ऊपर वाली रकम है उसको हम बोलते हैं अंश और नीचे वाली रकम को बोलते हैं हर, मीन्स न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर। ऊपर वाली रकम न्यूमरेटर, नीचे वाली रकम डिनोमिनेटर। तो हमने सबसे पहले बात करते हैं TERMINATING शांत की। तो शांत रकम कौन सी होती है? शांत रकम वो रकम होती है बेटा जिसको हम लोग डिवाइड करें और कंप्लीटली डिवाइड हो जाए, है ना। तो जो रैशनल नंबर है, सबसे पहली चीज प्रॉपर्टी क्या है, जो रैशनल नंबर है वो होते हैं शांत होते हैं। शांत मीन्स उनको डिवाइड करें तो कंप्लीटली डिवाइड हो जाते हैं, रिपीट नहीं होता, मतलब आगे आगे फर्दर ऐसा नहीं कि डिवाइड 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 नहीं करते जाएंगे और वो खत्म नहीं होगा। Then non TERMINATING की बात करते हैं। तो नॉन TERMINATING में बेटा हमारे पास दो रकमें आती हैं। जो आपके पास रैशनल नंबर है वो नॉन TERMINATING भी होता है, लेकिन नॉन TERMINATING में वो रिपीटिंग भी होगा, रिपीट होना शुरू हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ट्वेंटी अपॉन थ्री जब आप इसको डिवाइड करेंगे, twenty three the three six the eighteen, then point लगा टू नीचे आ गया एटीन, ट्वेंटी में से एटीन माइनस किया टू आ गया, तो आपके पास सिक्स, जब आप इसको डिवाइड करेंगे सिक्स सिक्स, ऐसे टेन अपॉन नाइन कर लो, one point one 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 one, ये आगे होना कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा। तो रैशनल नंबर क्या होते हैं, नॉन TERMINATING एंड रिपीटिंग होंगे। अब बात करते हैं इरेशनल नंबर की। तो बेटा इरेशनल नंबर भी नॉन TERMINATING होते हैं, लेकिन वो नॉन रिपीटिंग होते हैं, रिपीट नहीं होंगे। फॉर एग्जाम्पल हम लोग बात करते हैं ट्वेंटी टू अपॉन सेवन। जब आप ट्वेंटी टू अपॉन सेवन को डिवाइड करेंगे तो वो three point one four two eight five seven one two nine, आगे भी आप लोग डिवाइड करते रहिए, ये आपका खत्म नहीं होगा, रकम रिपीट भी नहीं होगी यहाँ पर, ठीक है। ऐसे ही square root of two, square root of two में जब आप करेंगे तो one point four one four two one three five six two nine, इतना तो मैंने करके देखा, आगे आप करेंगे और आगे भी ये चलता जाएगा, लेकिन नंबर रिपीट नहीं होंगे, इनकी ये खासियत है। तो जो आपके इरेशनल नंबर है वो क्या होंगे, non terminating and non repeating. तो चलिए अब क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन सबसे पहले फर्स्ट पार्ट था forty three point one two three four five six seven eight nine. तो हमने क्या देखना है, इसका पहले पॉइंट हटा लें। पहले सबसे पहली चीज़ पता लग गया कि एट वन टू जो पॉइंट के बाद है one two three four five six seven eight nine, nine पे आके ये रकम खत्म हो गई। अगर नाइन पे आके खत्म हो गई तो ये आपके पास है TERMINATING, और अगर ये TERMINATING है तो ये क्या होगी, रैशनल नंबर होगी, ठीक है। तो आपके पास ये क्या, कौन सी रकम हो गई, रैशनल होगी। अब रैशनल है तो मुझे ये देखना है कि जो नीचे, अब क्वेश्चन ये था कि जो आपका डिनोमिनेटर है, जो आपका हर है, हर के जो भी टुकड़े हैं वो क्या होंगे। तो मैंने देखा पॉइंट हटा के one two three four five six seven eight nine, तो यहाँ पर कितने नंबर थे बेटा, नाइन, तो कितनी जीरोज आ जाएंगी, nine zero. One two three four five six seven eight nine, तो नाइन जीरो आ गई। तो नाइन जीरो को हम लोग क्या लिख सकते हैं, टेन रेज पावर नाइन। अब टेन के फैक्टर करेंगे तो टेन के फैक्टर हमारे पास क्या होता है, टू इंटू फाइव, तो that means हम लोग अलग अलग लिख सकते हैं। तो हमने क्या लिखा यहाँ पर, हम लोग इसके फैक्टर्स लिख सकते हैं two raise power nine and five raise power nine, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। चलिए सेकंड पार्ट पर चलते हैं।
सेकंड पार्ट है हमारे पास zero point one two zero one two double zero one two triple zero and one two four time zero and आगे कंटिन्यू है। तो पहली चीज़ तो हमने ये देखा कि ये क्या है, नॉन TERMINATING नंबर है। नॉन TERMINATING में हमने देखना है कि रिपीटिंग है या नॉन रिपीटिंग है। तो मैंने ये देखा वन टू जीरो ये नंबर है, again one two double zero आ रहा है, अगेन वन टू ट्रिपल जीरो आ रहा है एंड वन टू चार बार जीरो आ रहा है। तो that means जो नंबर है वो तो रिपीट हो ही नहीं रहा कोई भी। अगर नंबर रिपीट नहीं हो रहा तो ये क्या हो गया, non terminating and non repeating. अगर ये पुनः पुनरावृत्ति इसकी नहीं हो रही है तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, इरेशनल नंबर हो गया। अगर इरेशनल नंबर है तो इसको हम लोग करने की जरूरत नहीं है। चलिए थर्ड पार्ट पर चलते हैं। थर्ड पार्ट है forty three point one two three four five six seven eight nine. तो सबसे पहले हमने ये देखा कि ये जो नंबर है वो रिपीट हो रहा है। ये जो बार लगा है ना, तो बार का मतलब होता है बेटा कि नंबर रिपीट होना शुरू हो गया। ठीक है, चलो इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको एक चीज़ समझाते हैं बेटा। एक मैंने क्या किया, टेन को नाइन से डिवाइड किया। आप करके देखना, जब टेन को नाइन से डिवाइड करेंगे तो ये क्या हुआ, रिपीट होना शुरू हो गया। रिपीट किसके बाद, पॉइंट के बाद one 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 आ गया। तो that means ये वन डिजिट के बाद रिपीट होना शुरू हो गया। ऐसे ट्वेंटी को भी नाइन से डिवाइड करके देखते हैं, ट्वेंटी अपॉन नाइन, तो ये जब आप डिवाइड करोगे तो टू पॉइंट टू, अगेन ये टू के बाद होना शुरू हो गया। जब हमने फिफ्टी को अगेन नाइन से डिवाइड करके देखा तो फिफ्टी को नाइन से डिवाइड करके देखा, ये भी फाइव पॉइंट फाइव। तो इन तीनों में हमने देखा, क्या देखा कि ये जो नंबर है, अगर मैं एक नाइन से डिवाइड कर रहा हूँ तो नंबर एक नंबर के बाद ही, एक डिजिट के बाद ही रिपीट होना शुरू हो गया। चलो मुझे बड़ा अजीब लगा। चलो मैंने फिर क्या किया, इसको नाइन्टी नाइन से डिवाइड करके देखा। तो जब मैंने नाइन्टी नाइन से डिवाइड करके देखा तो ये जो नंबर है zero one zero one zero one, तो ये जीरो वन दो नंबर दो डिजिट के बाद रिपीट होना शुरू हो गया। ओके, ये भी बड़ी वो थी। फिर मैंने कहा चलो हो सकता है एक बार नाइन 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 से डिवाइड करके देखता हूँ। तो मैंने एक बार नाइन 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 से डिवाइड करके देखा तो यहाँ पर मैंने देखा पॉइंट के बाद तीन बार zero, double zero one, double zero one, double zero one, मतलब तीन डिजिट के बाद नंबर रिपीट होना शुरू हो गया। ऐसे मैंने और एग्जांपल करके देखे तो ये चार बार से चार बार रिपीट हो रहा है, अगर पांच बार नौ आएगा तो पांच बार रिपीट हो रहा है। ठीक है, तो एक चीज़ क्लियर होगी कि इस एग्जाम्पल से एक चीज़ मुझे ये क्लियर हुई कि जितनी बार नंबर रिपीट हो रहा है, लास्ट वाला जितने के बाद रिपीट हो रहा है उतने ही नाइन आएंगे। ओके, तो मैंने अब क्वेश्चन पर आ जाते हैं। क्वेश्चन था मेरे पास four point forty three point one two three four five six seven eight nine. मैंने इन नंबर को काउंट किया, नंबर थे one two three four five six seven eight nine, तो नाइन डिजिट्स हैं। तो इसका मतलब जो नीचे नंबर कहाँ रिपीट हो रहा है, नाइन्थ के बाद रिपीट हो रहा है। तो इसका मतलब कितने नंबर रिपीट हो रहे हैं, नाइन के बाद। तो इसका मतलब जो डिनोमिनेटर है उसमें कितनी बार नाइन आएगा, नौ बार। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल हमने किया था ना, नाइन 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 तीन बार था तो नंबर कितने रिपीट हो रहे थे, तीन। इससे पहले ऊपर अगर नाइन दो बार था तो नंबर रिपीट हो रहे थे दो, अगर नाइन एक बार था तो नंबर रिपीट हो रहे थे एक। तो इसी तरह अगर नौ नंबर रिपीट हो रहे हैं तो दैट मीन्स नाइन कितनी बार आएगा, नाइन बार। तो इसके फैक्टर्स हम लोगों ने कर लिए। सबसे पहले नाइन से डिवाइड हो रहा है तो नाइन से डिवाइड, नाइन से इसको किया तो नाइन वन ज़ा वन वन ज़ा, तो कितनी बार नाइन, कितने बार वन आ जाएगा, नाइन टाइम। तो अगेन ये one two three one two three one two three, ये थ्री से डिवाइड हो जाएगा। मैंने थ्री से डिवाइड किया तो ये आ गया three seven zero three seven zero three seven. Again इसको थ्री को मैंने किया, इसको अगेन थ्री से, अगेन एक बार और थ्री से करेंगे, एक थ्री यहाँ पर लिखना रह गया है तो हम लोग यहाँ एक और थ्री लिख लेते हैं। तो इसमें थ्री से जब इसको डिवाइड करेंगे ये आएगा one two three four five six seven nine. Again इसको थर्टी सेवन से डिवाइड हो रहा है, बाकी किसी नंबर से डिवाइड नहीं हो रहा, तो आपके फैक्टर्स आ जाएंगे नाइन इंटू थ्री, एक थ्री इसमें ऐड कर लीजिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ आपका ये फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो गया और ये एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई इस वीडियो में। तो अगर प्लीज़ फिर भी आपको किसी कंसेप्ट में कोई प्रॉब्लम रह गई हो, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर करके बताइए। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में उस कंसेप्ट को, स्पेशली उस कंसेप्ट के ऊपर एक वीडियो बनाएंगे। और thanks for watching. Next video हम लोग कल हम लोग सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे, सेकंड चैप्टर की इंट्रोडक्शन और जो भी उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट है सेकंड चैप्टर में उसके साथ स्टार्ट करेंगे। होप सो आप लोगों को ये वीडियो में मज़ा आया होगा, आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी। प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को देखते रहिए। Thanks for watching, thanks for subscribing.